दोस्तों आज की इस वीडियो में एक और यहाँ पे पर्सनल loan app लेके आया हूँ, जहाँ से आप घर बैठे-बैठे कुछ ही मिनटों में पर्सनल loan ले सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे ऐप है जहाँ से आप पर्सनल loan ले सकते हैं, उस पर मैंने वीडियो बनाया है बहुत सारे, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। लेकिन और भी बहुत सारे ऐप हैं जिन पे विश्वास करना मुश्किल है, बट मैं आपके लिए यहाँ पे रिसर्च करके लाता हूँ एक जेन्युइन ऐप, ताकि आप उससे बड़े ही आसानी से पर्सनल loan ले सके। तो आज ऐसा ही एक ऐप लाया हूँ जिसके बारे में आपको बताने वाला हूँ, तो चलिए जान लेते हैं। बात करें सबसे पहले ऐप के नाम का, तो fibe instant personal loan app इसका नाम है, यहाँ पे देख सकते हैं। वहीं बात करें इस ऐप का रेटिंग का, तो रेटिंग भी बहुत बढ़िया है, 4.5 का रेटिंग, जो कि बहुत बढ़िया है। वहीं बात करें हम इसके डाउनलोड का कि कितने लोगों ने इसे डाउनलोड किया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 5 मिलियन प्लस डाउनलोड किया है। जी हाँ दोस्तों, 5 मिलियन प्लस, यानी बहुत ही ज़्यादा लोगों ने इसे डाउनलोड किया है। इसका मतलब एक बहुत ही बढ़िया ऐप है। चलिए अब हम इस ऐप में जाके इसके बारे में पूरा डिटेल बताता हूँ कि आखिर कितना प्रतिशत इंटरेस्ट रेट ये चार्ज करता है ऐप। तो दोस्तों इंटरेस्ट रेट बताऊँ मैं इस ऐप का कि आखिर यहाँ से आप लेते हैं तो कितना प्रतिशत इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। उससे पहले आप जान लीजिए कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यानी कौन-कौन से लोग यहाँ से loan ले सकते हैं। बात करें सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो सबसे पहले सैलरीड इंडिविजुअल होना चाहिए, यानी वो कोई काम धंधा करने वाला व्यक्ति होना चाहिए, पैसे कमाने वाला होना चाहिए, ताकि वो loan का पैसा चुका सके। उसके बाद उसके बाद उसकी उम्र 21 साल से ज़्यादा होनी चाहिए। 21 साल से कम वाले लोग यहाँ से नहीं ले सकते इस ऐप से पर्सनल loan. अगर आपकी उम्र 21 से कम है तो आपके लिए भी वीडियो है, मैंने बहुत सारे ऐसे loan app के बारे में बताया है जहाँ पे 18 साल के लोग भी loan ले सकते हैं, तो उन वीडियोस को आप देख लीजिए। लेकिन इस वीडियो को वही देखें जिनकी उम्र 21 साल से ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे मिनिमम 21 साल चाहिए ही चाहिए। उसके बाद minimum take home salary per month 15 के, यानी महीने की कम से कम 15,000 कमाने वाला व्यक्ति होना चाहिए। जी हाँ, अगर आप महीने में 15,000 कमाते हैं तो आप यहाँ से loan ले सकते हैं। उसके बाद बात करें डॉक्यूमेंटेशन का कि डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं पैन कार्ड चाहिए, आधार कार्ड चाहिए और सैलरीड अकाउंट बैंक स्टेटमेंट। यानी जैसे मान लीजिए पैन कार्ड तो चाहिए चाहिए, आधार कार्ड चाहिए। उसके बाद यहाँ पे जैसे मान लीजिए आपने बोल दिया कि मैं तीस हज़ार रुपये महीने कमाता हूँ, तो उसका कोई ना कोई तो प्रूफ होगा ना, तो वही आप जिस भी अकाउंट में आपका सैलरी आता है या फिर सैलरी स्लिप है तो और बेस्ट है, बहुत बढ़िया है। नहीं है सैलरी स्लिप तो जिस अकाउंट में आपका पैसा आता है उसको यहाँ पे लगा दीजिए, यानी उसका स्टेटमेंट फोटोकॉपी आपको यहाँ पे लगाना है। तो ये तो आपने जान लिया कि कौन-कौन एलिजिबल है। अब जान लेते हैं मुद्दे की बात कि आखिर कितना प्रतिशत इंटरेस्ट रेट ये चार्ज करता है। तो बात करें यहाँ पे सबसे पहले इंटरेस्ट रेट का, तो यहाँ पे देख सकते हैं इंटरेस्ट रेट स्टार्टिंग 2% मंथ, यानी महीने का आपको 2% यानी साल का चौबीस प्रतिशत यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। वही बात करें यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी तो तीन percent of the loan amount. जी हाँ दोस्तों, प्रोसेसिंग फ़ी भी आपको देना पड़ेगा अगर आप loan लेते हैं तो तीन प्रतिशत। उसके बाद यहाँ पे बोनस चार्ज पाँच सौ रुपये लगेगा। तो यही था दोस्तों इस ऐप के बारे में कि कितना प्रतिशत इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है। तो यहाँ पे आपको बता दिया कि चौबीस प्रतिशत साल का और दो प्रतिशत महीने का यहाँ पे इंटरेस्ट रेट यहाँ पे आपको लगेगा अगर आप यहाँ से loan लेते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.